न्यायमूर्ति संजीव खन्ना ने देश के इक्यावनवें प्रधान न्यायाधीश के तौर पर ली शपथ। राष्ट्रपति ने पद और गोपनीयता के दिलाई शपथ। उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी रहे मौजूद। पहले चरण की 43 सीटों के प्रचार के लिए अब महज चार से पाँच घंटे शेष। इंडी और एनडीए गठबंधन ने चुनावी समर जीतने के लिए झोंकी ताकत। पहले चरण का मतदान संपन्न कराने के लिए दुर्गम इलाकों के चुनाव कर्मियों की रवानगी का सिलसिला शुरू। 13 नवंबर को होगा मतदान। और मुख्य निर्वाची पदाधिकारी के रवि कुमार ने चुनाव की निष्पक्षता पर दिया जोर। अवैध सामग्री और नकदी की जब्ती पौने दो अरब के पार। जमशेदपुर में भारी मात्रा में अवैध शराब जब्त। नमस्कार, खबरें झारखंड में आपका स्वागत है। इस वक्त की तमाम ताजा तरीन और अहम खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं राहुल शर्मा और अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज न्यायमूर्ति संजीव खन्ना को देश के इक्यावनवें प्रधान न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई। न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ के सेवानिवृत्त होने के बाद न्यायमूर्ति खन्ना उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं। उनका कार्यकाल 13 मई 2025 तक रहेगा। शपथ ग्रहण समारोह के मौके पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई केंद्रीय मंत्री और अन्य गणमान्य लोग मौजूद थे।
I,
I, Sanjeev Khanna,
having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India,
having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India,
to swear in the name of God
do swear in the name of God
that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established,
that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established,
that I will uphold the sovereignty and integrity of India,
that I will uphold the sovereignty and integrity of India,
that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment
that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment,
perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will,
perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will,
and that I will uphold the Constitution and the laws.
and that I will uphold the Constitution and the laws.
न्यायमूर्ति संजीव खन्ना का जन्म 14 मई 1960 में हुआ था। वे वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में वकील के रूप में नामांकित हुए थे। आइए उनकी जीवनी पर प्रकाश डालते हैं।
एक वकील के तौर पर उन्होंने अपनी शुरुआत की। उसके बाद में आपको बता दें कि उनका जन्म 14 मई 1960 को हुआ था और दिल्ली बार काउंसिल में उन्नीस सौ तिरासी में वकील के रूप में नामांकित हुए थे जस्टिस संजीव खन्ना, जो आज नए प्रधान न्यायाधीश बनने जा रहे हैं। और उनके करियर की अगर हम बात करें तो शुरुआत में दिल्ली की विभिन्न जिला अदालतों में उन्होंने प्रैक्टिस की है और इसके साथ ही दिल्ली हाई कोर्ट ट्रिब्यूनल में संवैधानिक कानून प्रत्यक्ष कराधान में भी उन्होंने अपनी प्रैक्टिस की है। उनके करियर की जब हम बात करते हैं, साल 2005 में दिल्ली हाई कोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में उन्हें पदोन्नत किया गया, प्रमोशन उनको दिया गया। उसके बाद में साल 2006 में दिल्ली हाई कोर्ट के स्थायी न्यायाधीश जस्टिस संजीव खन्ना बने। इसके बाद में दिल्ली हाई कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में भी कई पदों पर वहां पर रहे हैं। विभिन्न समय पर दिल्ली न्यायिक अकादमी, दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र के अध्यक्ष प्रभारी भी जस्टिस संजीव खन्ना रहे हैं, जिन्हें आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शपथ एवं गोपनीयता की शपथ दिलाएंगी। और 18 जनवरी 2019 को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत हुए थे जस्टिस संजीव खन्ना। 17 जून से 25 दिसंबर 2023 तक supreme court legal service committee के अध्यक्ष भी जस्टिस संजीव खन्ना रहे हैं। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष भी रहे। इसके साथ ही आपको बता दें कि जस्टिस संजीव खन्ना राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी भोपाल की गवर्निंग काउंसिल के भी सदस्य हैं। तो ऐसे में जो अभी तक का उनका कार्यकाल रहा है, उनके करियर किस तरीके का रहा है, वो हमने बात की। और अब जस्टिस संजीव खन्ना आज शपथ लेंगे, उसके बाद में 13 मई 2025 यानी कि अगले साल वो सेवानिवृत्त होंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं वरिष्ठ भाजपा नेता मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम में आज झारखंड भाजपा के कार्यकर्ताओं से संवाद कर उन्हें विधानसभा चुनाव में जीत का मंत्र देंगे।
जीत करेंगे और उन्हें जीत का मंत्र देंगे। प्रधानमंत्री मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम के तहत पार्टी के कार्यकर्ताओं से सीधा संवाद करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस अभियान के माध्यम से बूथ कार्यकर्ताओं से चर्चा भी करेंगे और उन्हें झारखंड में विजय के लिए प्रेरित भी करेंगे, जीत का मंत्र देंगे। इसके साथ ही इस कार्यक्रम में केंद्र सरकार के द्वारा प्रदेश में किए गए तमाम विकास कार्यों और जारी अभियानों के बारे में भी चर्चा इस कार्यक्रम में की जाएगी। तो कार्यकर्ताओं को आज जीत का मंत्र देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आएंगे। मेरा बूथ सबसे मजबूत ये संवाद कार्यक्रम है, जिसमें कार्यकर्ताओं से सीधा संवाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं भाजपा के स्टार प्रचारक ने कल रांची में रोड शो किया था। उन्होंने एक सोशल मीडिया पोस्ट में वीडियो साझा करते हुए रोड शो में अपार समर्थन के लिए राजधानी रांची के लोगों का आभार जताया है।
विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण में 43 सीटों पर 13 नवंबर को होने वाले मतदान को लेकर प्रचार के लिए अब महज चार से पाँच घंटे शेष बचे हैं। चुनावी महासंग्राम में जीत सुनिश्चित करने के लिए एनडीए और इंडी गठबंधन समेत अन्य प्रत्याशी पूरा जोर लगा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री सह भाजपा के स्टार प्रचारक अमित शाह और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत एनडीए के अन्य कद्दावर नेता झारखंड के चुनावी समर में आज प्रचार की कमान संभालने वाले हैं।
आज की अगर हम बात करें तो आज अमित शाह सरायकेला, सिमडेगा और तमाड़ विधानसभा में जनसभा करेंगे। सरायकेला में चंपाई सोरेन कमल के निशान पर चुनाव लड़ रहे हैं, उनके पक्ष में मतदान की अपील जनता से करेंगे। इसके साथ ही वहीं सिमडेगा की अगर बात करें तो सिमडेगा से श्रद्धानंद बेसरा और तमाड़ सीट से राजा पीटर एनडीए उम्मीदवार हैं। इसके साथ ही अमित शाह के अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी लगातार चुनाव प्रचार कर रहे हैं। योगी आदित्यनाथ आज नगर उटारी, हुसैनाबाद, पांकी और डाल्टनगंज में लगातार चार जनसभाएं करेंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी चुनाव उसमें चुनाव प्रचार करेंगे। गढ़वा और सिमरिया में प्रचार करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ ही आज मिथुन चक्रवर्ती भी चुनाव प्रचार करेंगे। मिथुन चक्रवर्ती बहरागोड़ा, घाटशिला और पोटका में तीन रैलियां करेंगे।
इधर इंडी गठबंधन ने भी चुनावी रणक्षेत्र जीतने के लिए प्रचार में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। मुख्यमंत्री सह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन और घटक दलों के अन्य नेता भी आज प्रचार में दमखम दिखाएंगे।
मुख्यमंत्री और पार्टी के स्टार प्रचारक हेमंत सोरेन और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन ताबड़तोड़ रैलियां कर मतदाताओं को लगातार लुभाने में जुटी हुई हैं। हेमंत सोरेन आज कई जगहों पर चुनावी जनसभाएं करेंगे और इसी तरह झारखंड कांग्रेस के दिग्गज नेता भी जमकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वहीं प्रचार के दौरान दिग्गज नेता पार्टी प्रत्याशियों को जीत दिलाने की जनता से अपील करेंगे।
विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दलों ने कल भी प्रचार और जनसंपर्क अभियान में जमकर पसीना बहाया। पेश है कल के चुनावी घमासान पर यह खास रिपोर्ट।
विधानसभा के लिए चुनाव प्रचार जोरों पर है। सभी दलों ने प्रचार में अपने स्टार प्रचारकों को मैदान में उतार दिया है। असम के मुख्यमंत्री और झारखंड भाजपा के सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर भ्रष्टाचार को लेकर निशाना साधा। तो वहीं भाजपा नेता गौरव वल्लभ ने कहा कि मुख्यमंत्री ने खुद स्वीकार कर लिया है कि उनकी सरकार जा रही है।
देखिए, मैं सरकार बदलने के लिए प्रयास कर रहा हूं, ये तो सच बात है, लेकिन ठेका जैसा वर्ड, सुपारी जैसा सबको प्रयोग ना करते हुए बोले कि ये सरकार परिवर्तन के लिए यहाँ काम कर रहा है।
हेमंत सोरेन साहब ने मान लिया कि उनकी सरकार जा रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपने चुनाव पूर्व ही अपनी हार मान ली और आपने ये मान लिया कि उनकी सरकार अपदस्थ हो रही है। मैं ये कहना चाहता हूँ हेमंत सोरेन साहब कि झारखंड के लोगों ने सुपारी छोड़ दीजिए, पूरा पान खा लिया आपको अपदस्थ करने के लिए।
राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कोडरमा में मरकच्चो प्रखंड के गुराहा मैदान में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। राजद प्रत्याशी सुभाष यादव के समर्थन में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए लालू प्रसाद ने भाजपा पर निशाना साधा।
सारे देश और दुनिया भर में इंडिया गठबंधन को सब लोग याद करते हैं और सब लोग इंडिया गठबंधन में एकत्रित हैं।
झारखंड में मुख्य मुकाबला सत्तारूढ़ जेएमएम के नेतृत्व वाली इंडी गठबंधन और भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए के बीच है। विधानसभा की इक्यासी सीटों के लिए दो चरणों में मतदान 13 और 20 नवंबर को होना है, तो वहीं परिणाम 23 नवंबर को आएँगे। Bureau report, DD news.
इधर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने देवघर अंतर्गत मोहनपुर में जनसभा को संबोधित किया और भाजपा प्रत्याशी नारायण दास के लिए वोट मांगा। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर जमकर निशाना साधा, साथ ही इंडी गठबंधन को घुसपैठ और भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों पर घेरा। श्री यादव ने झारखंड के पूर्ण और तेज गति से विकास के लिए राज्य में डबल इंजन की सरकार की आवश्यकता पर बल दिया।
हॉस्पिटल जाना पड़े तो पाँच लाख तक का सरकारी हॉस्पिटल तो फ्री है ही, प्राइवेट हॉस्पिटल के लिए भी सरकार पैसा देगी। यह नरेंद्र मोदी जी की योजना और यह हमारी भावना है, जो खाली बोलते नहीं है। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, ये केवल बोलने का वाक्य नहीं है, जो कहते वो करके दिखाते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बोकारो के चंदनकियारी में कल की विजय संकल्प सभा ने एनडीए में जोश भरने का काम किया है। आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने कहा कि सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आना एक बड़ा संदेश है, जिससे एनडीए के नेता और कार्यकर्ता उत्साह से लबरेज हो गए हैं। इसका परिणाम बदलाव के रूप में दिखेगा। उन्होंने राज्य के महागठबंधन सरकार पर भी निशाना साधा।
करके जाते हैं। कोई मंच से कभी कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा को डेवलपमेंट का चर्चा करते हुए देख रहे हैं क्या? तो अगर मोदी साहब चर्चा कर रहे हैं तो वो उसको कंप्लीट नहीं कर पाएँगे।
झामुमो नेत्री कल्पना सोरेन ने हजारीबाग के गांधी मैदान में इंडी गठबंधन के पक्ष में चुनाव प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने राज्य सरकार की पांच साल की उपलब्धियां गिनाई और जनता से वोट मांगे। उन्होंने एनडीए पर भी जमकर निशाना साधा।
हमारे मंच के संचालन कर रहे हैं जितेंद्र जी।
आज हम आपके समक्ष में हैं पाँच साल का कार्यकाल लेके। पाँच साल में दो साल कोविड गया, हाथ में बचा तीन साल। तीन साल में पाँच महीने आपका दादा, आपका बेटा हेमंत सोरेन को विपक्ष के लोगों ने षड्यंत्र करके जेल में डालने का काम किया था। आपको पता होना चाहिए, जब पिछली बार में डबल इंजन की सरकार थी, ये क्या करते थे? ये हमारे सरकारी कर्मचारियों का ओल्ड पेंशन बंद किया। हमारे अब वो आवास जो आज आवास आपको मिल रहा है, उसकी राशि को बीजेपी के राज्य में बेचने का काम किया। हमारे राज्य के हरा राशन धारक का 11 लाख लोगों का इन्होंने नाम कटवाया था उस वक्त में।
कांग्रेस ने निर्वाचन आयोग में शिकायत दर्ज कराकर भाजपा पर विज्ञापन के जरिए जनता को गुमराह करने का आरोप लगाया है।
अपने सोशल मीडिया पेज पर झारखंड मुक्ति मोर्चा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हुए विज्ञापन पोस्ट किया है। कांग्रेस प्रवक्ता जयराम रमेश ने इस शिकायत की कॉपी शेयर करते हुए कहा कि भाजपा इस विज्ञापन के जरिए मतदाताओं को गुमराह करने की कोशिश कर रही है और आदर्श आचार संहिता के तहत किसी भी राजनीतिक पार्टी, नेता या उम्मीदवार को विरोधी दलों के खिलाफ झूठी जानकारी के आधार पर प्रचार करने की इजाजत नहीं है। साथ ही कांग्रेस ने कहा है कि चुनाव आयोग इस मामले में तुरंत कार्रवाई करेगा और इसे तार्किक निष्कर्ष तक पहुंचाएगा। झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए दो चरणों में तेरह और 20 नवंबर को मतदान होना है, जिसमें पहले चरण की अगर हम बात करें तो पहले चरण के लिए आज चुनाव प्रचार का जो शोर है वो भी आज थम जाएगा।
और आइए अब देखते हैं जमशेदपुर पूर्वी के चुनावी रण क्षेत्र पर यह ग्राउंड रिपोर्ट।
भाजपा ने पूर्वी जमशेदपुर सीट से पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में ओडिशा के राज्यपाल रघुवर दास की बहू पूर्णिमा दास साहू को प्रत्याशी बनाया है, जबकि कांग्रेस ने अपने पुराने नेता और पूर्व सांसद डॉक्टर अजय कुमार को मैदान में उतारा है। इनके अलावा भाजपा के दो वरिष्ठ नेता शिवशंकर सिंह और राजकुमार सिंह भी निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में खड़े हैं। इस सीट से कुल उम्मीदवारों के।
है। अपनी जीत को लेकर बेहद आश्वस्त हैं।
जनता मुझसे शेयर कर रही है, मुझसे बांट रही है, वो समस्या है जल, पानी की असुविधा और नाली का जो है वो भराव, जल जमाव, सड़कों में सड़क अच्छे से बनना नहीं, ये सारी जो समस्याएँ वो सामने आ रही हैं। तो ये सारी छोटी छोटी मोटी समस्याएँ हैं, पर ये पाँच साल में ये इस पर काम नहीं हुआ, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। तो मैंने उन्हें विश्वास दिलाया है कि उनकी जो भी समस्या रहेगी मैं उनका निराकरण जो है प्राथमिकता से करूँगी। और जो जनता का विश्वास मुझे मिल रहा है उसके बल पर जो है मैं ये चुनाव लड़ रही हूँ।
बात अगर कांग्रेस प्रत्याशी की करें तो पूर्व आईपीएस अधिकारी डॉक्टर अजय कुमार की छवि यहाँ रॉबिनहुड की है। यहाँ से वो सांसद भी रह चुके हैं। इनका मानना है कि गरीबों को जमीन का पट्टा उपलब्ध कराना उनकी प्राथमिकता में सबसे ऊपर है।
अब लीज के बाद सब आगे सरकारी जमीन हो गई है, तो सरकार के पास पूरी पावर है कि जो भी लोग बसे हुए उनको पट्टा डेढ़ सौ साल देने के लिए, तो सब लोग अपने जमीन के मालिक हो जाएँगे। सरकार डेढ़ सौ साल का पट्टा दे देगा तो फिर म्यूटेशन भी हो जाएगा, मकान भी बेच सकता है, लोन भी मिल जाएगा मकान को ठीक करने के लिए। तो ये हमारी, हमारे, हमने वादा किया कि हम इसको पूरा करेंगे।
इस क्षेत्र में जनता विकास, सुरक्षा और बुनियादी सुविधाओं जैसे मुद्दों पर अपने मतों का अधिकार सुनिश्चित करेंगे, ऐसा लोगों का मानना है।
कोई अच्छा आदमी जीते, जो जनता के लोकतंत्र में जनता मालिक होती है और जनता के काम करने वाला ही लोकतंत्र का असली सिपाही होता है। इसलिए मैं जनता के, जनता जनता से आग्रह करता हूँ, विनती करता हूँ, तेरह तारीख को आप एनडीए गठबंधन को जिताइए और झारखंड में भ्रष्टाचार, अपराध और विकास से विकास कराइए।
हॉस्पिटल तो बन गया है और मरीज तो जाते हैं, डॉक्टर तो आते हैं, लेकिन वहाँ पानी की सबसे बड़ी समस्या है। इससे जनता को निजात मिलना चाहिए। और ये जब तक सरकार बदलेगी नहीं, परिवर्तन नहीं होगा, तब तक ये निजात जनता को नहीं मिल सकता।
यह क्षेत्र मुख्य रूप से शहरी और औद्योगिक है और झारखंड की राजनीति में इसका महत्वपूर्ण स्थान है। इस सीट का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि यहाँ के मतदाता उद्योगों और शहरी विकास के मुद्दों पर अधिक ध्यान केंद्रित करते हैं। इस सीट पर टाटा स्टील और अन्य बड़े उद्योगों का प्रभाव है, जो यहाँ के निवासियों के लिए रोजगार का एक प्रमुख जरिया है।
जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट की लड़ाई दिलचस्प है। एक और जहाँ रघुवर दास, जो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और उड़ीसा के राज्यपाल भी हैं, उनकी पुत्रवधू पूर्णिमा शाह चुनाव लड़ रही हैं, तो दूसरी ओर डॉक्टर अजय कुमार, जो पूर्व आईपीएस अधिकारी हैं, कांग्रेस के टिकट पर अपना भाग्य आजमा रहे हैं। लड़ाई दिलचस्प है और लड़ाई सीधी भी है, लेकिन दोनों की परेशानियों का सबब बागी प्रत्याशी हैं जो उन्हें परेशान कर रहे हैं। कैमरामैन शिव सुमन के साथ कुमार आलोक, डीडी न्यूज, पूर्वी जमशेदपुर।
राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने चुनाव की निष्पक्षता पर जोर दिया है। उन्होंने बताया कि आदर्श आचार संहिता उल्लंघन के राज्य में अब तक तिरपन केस दर्ज हो चुके हैं। वहीं राज्य में अब तक एक अरब छिहत्तर करोड़ से अधिक की अवैध सामग्री और नकदी की जब्ती भी हो चुकी है। उन्होंने बताया कि विधानसभा चुनाव को लेकर प्रथम चरण का चुनाव प्रचार आज शाम थम जाएगा। विधानसभा चुनाव को लेकर राज्य की 43 सीटों पर पहले चरण के प्रचार का शोर आज शाम थम जाएगा। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने रांची के धुरवा स्थित निर्वाचन सदन में प्रेस वार्ता कर बताया है कि जहाँ शाम पाँच बजे तक मतदान होना है, वहाँ के लिए शाम पाँच बजे और जहाँ शाम चार बजे तक मतदान का समय है, वहाँ चुनाव प्रचार 48 घंटे पहले आज शाम चार बजे थम जाएगा।
अभी तक टोटल सीसर है वन सेवेंटी सिक्स करोड़ है। अभी एनफोर्समेंट एक्टिविटीज और स्ट्रेंथनिंग किया जा रहा है। फ़र्स्ट फ़ेज़ ऑफ़ इलेक्शन है, आपका थर्टीन का है। कल शाम को पाँच बजे वो कैंपेन पीरियड खत्म हो रही है। कौन सा बूथ पर वो चार बजे खत्म हो रही है, वहाँ पर four o'clock campaign period खत्म हो रही है।
सीईओ ने बताया कि पाँच जिलों पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, लोहरदगा, गुमला और गढ़वा में आज हेली ड्रॉपिंग के माध्यम से 225 बूथों पर चुनाव कर्मियों को भेजा जाएगा।
आपका वेस्ट सिंहभूम, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, गढ़वा एरिया पर है। टोटल 225 बूथ में इंडियन एयरफोर्स का सहयोग से पोलिंग पार्टी सेक्टर ऑफिसर का सुरक्षा का लेकर हम लोग इसी तरफ़ से एक स्टेप लेता है। वो अभी वो कार्यक्रम सब कल से शुरू हो रही है।
चुनाव की निष्पक्षता पर बल देते हुए उन्होंने कहा कि मतदान के दिन प्रत्याशियों द्वारा मतदान केंद्रों पर अपना कैंप लगाया जाता है, जिसकी पूर्वानुमति सक्षम पदाधिकारी से लेना अनिवार्य होता है। सीईओ ने स्पष्ट किया कि कैंप मतदान केंद्र की 200 मीटर की परिधि के बाहर होना चाहिए।
कैंडिडेट का द्वारा इलेक्शन बूथ लगाया जाता है पोलिंग स्टेशन का, वो 200 मीटर का पेरिफेरी का बाहर में लगाएँ, उसका अंदर लगाने के पास उसका ऑब्जेक्शन की जाती है, इसलिए नहीं लगा सकते। इसी बार आप कहाँ पर भी आप बूथ लगाएँगे 200 मीटर का बाहर में, उसमें ना तो झंडा अलाउड है ना तो बैनर अलाउड है।
उन्होंने मतदाताओं से अपील करते हुए कहा कि वे मतदान के लिए मतदाता पर्ची जरूर लेकर जाएँ। सीईओ ने कहा कि वोटर आईडी कार्ड नहीं रहने पर मतदाता 12 तरह के मान्य अन्य पहचान के दस्तावेजों से अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे।
वोटर अपने बूथ में जाने के समय में उनका एपी कार्ड ले जाना, एपी कार्ड नहीं है तो उनके साथ में 12 अल्टरनेटिव डॉक्यूमेंट है, वो आधार कार्ड है, नरेगा जॉब कार्ड है, फिर बैंक और पोस्ट ऑफिस का पासबुक है, हेल्थ इंश्योरेंस का स्मार्ट कार्ड है, वो लेबर मिनिस्ट्री द्वारा दिया हुआ, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड और स्मार्ट कार्ड है, फिर उसके बाद पासपोर्ट, फिर पेंशन डॉक्यूमेंट विद फोटोग्राफ है, फिर सर्विस आइडेंटिटी कार्ड है आपका गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, पीएससी उसका।
मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया कि राज्य में आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद से अब तक एक अरब छिहत्तर करोड़ से अधिक की अवैध सामग्री और नकदी की जब्ती हो चुकी है। डीडी झारखंड के लिए ब्यूरो की रिपोर्ट। इधर चुनाव को लेकर पुलिस प्रशासन लगातार असामाजिक तत्वों और तस्करों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर रहा है। पूर्वी सिंहभूम अंतर्गत कमलपुर थाना क्षेत्र से पुलिस ने भारी मात्रा में अवैध अंग्रेजी शराब बरामद की है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक ऋषभ गर्ग ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि टेंपो में अवैध रूप से शराब शहर लाई जा रही है। इसके बाद टीम गठित कर अवैध शराब बरामद की गई। इस मामले में दो युवकों को गिरफ्तार किया गया है।
कि कुछ व्यक्तियों के द्वारा अवैध रूप से शराब को इकट्ठा करके कहीं कहीं रखा जा रहा है और उसी क्रम में हम लोगों ने एक विशेष दल का गठन किया, जिसने छापामारी करते हुए त्वरित कार्रवाई की, जिसके क्रम में हम लोगों को तेरह पेटी शराब बरामद हुई है, जिसकी की कुल कीमत लगभग एक लाख रुपए है और जो क्वांटिटी है उसकी लगभग 117 लीटर से अधिक की हम लोग को शराब की जब्ती की गई है। तो इस प्रकार की कार्रवाई चुनाव से ठीक ऑलमोस्ट बहत्तर घंटे पहले हुई है। तो आशा करते हैं हम लोग जो चुनाव चाहते हैं कि निष्पक्ष और भयमुक्त तरीके से हो, उसी की ओर एक ये और साक्ष्य मतलब अच्छा कदम है।
तेरह नवंबर को राज्य के 43 विधानसभा क्षेत्रों में लोकतंत्र के महापर्व की धूम रहेगी और लोग अपने मताधिकार का उपयोग करेंगे। सुचारू तरीके से मतदान सुनिश्चित कराने के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने व्यापक स्तर पर तैयारियाँ की हैं। दुर्गम क्षेत्रों में चुनाव संपन्न कराने के लिए कर्मियों की हेली ड्रॉपिंग भी कराई जा रही है। गुमला जिला अंतर्गत सिसई, बिशुनपुर और गुमला के नौ सौ पंचानवे मतदान केंद्रों में से संतावन मतदान केंद्रों के चुनाव कर्मियों की रवानगी का सिलसिला शुरू हो गया है। इनमें से 24 मतदान केंद्रों के कर्मियों की हेली ड्रॉपिंग की जा रही है। रवानगी से पहले चुनाव कर्मियों में लोकतंत्र के महापर्व के बेहतर तरीके से आयोजन को लेकर उत्साह देखा गया।
पाल बोस है, मैं पी वन है, मैं विमानला जा रहा हूँ। इलेक्शन ड्यूटी बहुत बार किए हैं, लेकिन हेलीकॉप्टर में पहली बार हमको मौका मिला, इसलिए मैं बहुत खुश हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है कि सब भाई लोगों के साथ मिल के हम हेलीकॉप्टर में अपना बूथ जा रहा हूँ।
से केरकेट्टा है। हम लोग का बूथ नंबर एक सौ चौंतीस है, स्थान है केचकी। और मैं बहुत बार चुनाव करा चुका हूँ, लेकिन ये हेलीकॉप्टर में जाने का पहला मौका है। मुझे बहुत खुश लग रहा है। ये पहला अनुभव ज़िंदगी में पहली बार ये हेलीकॉप्टर में चढ़ेंगे। बहुत आनंदित हैं, बहुत उत्साहित हैं हम।
राज्य भर में विधानसभा चुनाव में वोटरों की भागीदारी बढ़ाने के लिए स्वीप के तहत लगातार जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। रामगढ़ अंतर्गत बड़कागांव विधानसभा क्षेत्र में स्कूली बच्चों ने विभिन्न कार्यक्रमों के ज़रिए मतदाताओं को जागरूक किया। गांव विधानसभा क्षेत्र में मतदाता जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसका मकसद लोगों को मताधिकार के प्रति जागरूक करना था। सरकारी अमले की मौजूदगी में छोटे-छोटे स्कूली बच्चों ने आम जन को मताधिकार के प्रति जागरूक किया ताकि पिछली बार 50 प्रतिशत से भी कम हुई वोटिंग पैटर्न में इस बार बदलाव लाया जा सके।
आज मतदाता का कार्य हुआ। आज हम लोग सब जुलूस निकले मतदाता के प्रति सबको जागरूक करने के लिए। हमें सब अपने पतरातू गाँव के सब लोगों को जागरूक किया। एक जुलूस के साथ जिसमें सारे लोग शामिल हुए।
सबसे पहले पतरातू प्रखंड में मतदाता जागरूकता रैली निकाली गई। इस दौरान रामगढ़ के डीसी और एसपी ने सुदूरवर्ती गाँवों में घूम-घूम कर लोगों से 13 नवंबर को अपने मताधिकार का उपयोग जरूर से करने की अपील की, ताकि इन इलाकों में लोकतंत्र के हित में वोट परसेंटेज बढ़ाया जा सके।
शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए आज हम लोगों ने लार्ज स्केल पे रैली और कार्यक्रम यहाँ पर किए हैं और आप लोगों के चैनल के माध्यम से अपील करते हैं कि आ, सभी लोग इस महापर्व में अपनी भूमिका को निभाएँ। सिर्फ अपना ही नहीं बल्कि यह भी सुनिश्चित करें कि उनके घर में, उनके अड़ोस पड़ोस में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं हो जो मतदान के अधिकार से वंचित रह जाए। सभी अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करें।
मतदाता जागरूकता कार्यक्रम में रामगढ़ के डीसी, डीडीसी और एसपी ने लोगों को मतदान महादान। और इस बुलेटिन में मेरे साथ फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाजत, लेकिन चलते चलते एक नजर अब तक की सुर्खियों पर। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना ने देश के इक्यावनवें प्रधान न्यायाधीश के तौर पर ली शपथ। राष्ट्रपति ने पद और गोपनीयता की दिलाई शपथ, तो उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी रहे मौजूद। पहले चरण की 43 सीटों के प्रचार के लिए अब महज चार से पाँच घंटे शेष। इंडी और एनडीए गठबंधन ने चुनावी समर जीतने के लिए झोंकी ताकत। पहले चरण का मतदान संपन्न कराने के लिए दुर्गम इलाकों में चुनाव कर्मियों की रवानगी का सिलसिला शुरू। 13 नवंबर को होगा मतदान। और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने चुनाव की निष्पक्षता पर दिया जोर। अवैध सामग्री और नकदी की जब्ती पौने दो अरब के पार। जमशेदपुर में भारी मात्रा में अवैध शराब जब्त।